फ्रेंड्स, रक्षाबंधन का त्यौहार है जो आने वाला है और त्योहारों के सीज़न में सभी के घरों पर खूब मिठाइयाँ बनती हैं। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही स्वादिष्ट पेड़ों की रेसिपी लेकर आई हूँ और आज के ये वाले जो पेड़े हम बनाने वाले हैं इसे हम बिना चाशनी के बनाएंगे। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इन पेड़ों को बनाने के लिए हमने सबसे पहले कढ़ाई में डाला एक छोटा चम्मच देसी घी। घी को हम शुरू में अच्छी तरह से गर्म हो जाने देंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाता है इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप mawa यानी खोया। और ये वाला जो mawa मैंने घर पर बनाया हुआ है, आपने ना नाप के लिए घर का कोई भी कप या कटोरी शुरू में ही सेट कर लेना है, सारा नाप उसी से लेना है। और mawa को आपने पहले अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेना है। अगर आप मार्केट से लेकर आते हो ना mawa तो उसको थोड़ा ज़्यादा भूनना पड़ता है, घर पर बनाया हुआ तो इसको मैंने अच्छी तरह से रोस्ट किया हुआ है। और अगर आपने mawa को पहले फ्रिज में रखा हुआ है तो ये वाली रेसिपी ट्राई करने से पहले ना, बनाने से पहले आप जो mawa है उसको फ्रिज में से पंद्रह से बीस मिनट पहले ही बाहर निकाल कर रख दीजिएगा। तो अभी हम mawa को है जो तीन से चार मिनट के लिए गैस के लो फ्लेम पर भून लेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि इसको घर पर बनाया हुआ है तो अच्छी तरह से ये पहले ही पका हुआ है। अगर आप मार्केट से लेकर आते हैं तो उसको आप पाँच से छः मिनट के लिए गैस के लो फ्लेम पर है भून लीजिएगा। जैसे जैसे हम इसको भूनते जाते हैं ना, ये देखिए इसका टेक्सचर चेंज होता जाएगा और बिल्कुल ये सॉफ्ट हो गया, तो ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी हमने देखिए mawa को है जो अच्छी तरह से भून ली है। इसके बाद हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा ना, हल्का सा गर्म रह जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरी इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए और आधा कप मैं इसमें डाल रही हूँ पिसी हुई चीनी। चीनी है ना जो आप इसमें चाहें तो एक से दो चम्मच ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने इसमें ज़्यादा चीनी ऐड नहीं की और मैंने इसमें देसी खांड डाली है। आप इसकी जगह पे जो नॉर्मल घर में चीनी आती है उसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर छलनी से छान लीजिएगा और वो भी इसमें मिला सकते हैं। अब हम चीनी को mawa में अच्छी तरह से मिला देंगे और mawa को ऐसे गूंदते हुए ना आटे की तरह बिल्कुल सॉफ्ट कर लेंगे। क्योंकि मुझे ये वाले जो पेड़े हम बना रहे हैं ना इसमें mawa के पेड़ों का ही टेस्ट चाहिए, तो मैं इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स नहीं ऐड कर रही। आप चाहें तो इसमें बारीक कट करके जो पिस्ता, बादाम, काजू वगैरह ऐड कर सकते हैं या उनका पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इसके बाद हम कोई भी थाली या ट्रे ले लेंगे, उसको आपने घी या ऑयल से ग्रीस कर लेना है और जो हमने mawa रखा था ना उसको इस तरह से फैला देना है। और देखिए आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि कितना सॉफ्ट ये वाला जो mawa बना है। तो हमने इतनी थिकनेस पेड़ों की रखनी है, तो इसी तरह से हमने इसको देखिए फैला दी है। इसके बाद हम इसको फ्रिज में ना पंद्रह से बीस मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। अब ये देखिए इसको मैंने बीस मिनट के बाद निकाला है और mawa हमारा अच्छी तरह से सेट हो गया। अब मैंने एक कुकी कटर लिया है, कुकी कटर से इस तरह से देखिए इसके पेड़े कट कर रही हूँ। आप चाहें तो बॉटल कैप का यूज़ कर सकते हैं, कुकी कटर है उसका यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल छोटे साइज़ का कोई ग्लास या कटोरी है उसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारे जो पेड़े हैं वो जमकर तैयार हो गए हैं और आपने देखा इसको बनाने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा। इसी तरह से हम बाकी सारे पेड़े हैं जो वो भी कट कर लेंगे। और अगर आप मुझे बोलोगे तो मैं इंस्टेंट mawa की रेसिपी, कैसे इंस्टेंट mawa हम घर पर बना सकते हैं उसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो ये हमने सारे पेड़े बना लिए और इसके ऊपर मैं थोड़ा सा लगा रही हूँ सिल्वर वर्क।
हाँ, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप जैसे भी चाहें गार्निशिंग कर सकते हैं। और इसी के साथ ये मैंने थोड़ी सी ना गुलाब की पत्तियाँ ली हैं, वो इसके ऊपर लगा रही हूँ। आपको जैसा भी अच्छा लगे इसकी गार्निशिंग कर लीजिएगा। और ये हमने सारे पेड़े हैं जो इस तरह से तैयार कर लिए हैं। देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी बने हैं। और अभी मैं तोड़कर आपको टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, देखकर ही पता चल रहा होगा कितने सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले हमारे पेड़े हैं जो बनकर तैयार हुए हैं। इन पेड़ों को आप आराम से हफ्ता भर स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।